हेलो एवरीवन, ओम नमः शिवाय, जय भोलेनाथ। आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए देखते हैं न्यू मून के दिन आपके पर्सन की क्या फीलिंग्स है। और याद रखना है आपको, आज आपको डेफिनेटली बे लीफ रिचुअल्स करनी है, आज आपको कैंडल हीलिंग लेनी है। डेफिनेटली आप बहुत सारी चीज़ें जो है आज आपको करना चाहिए, क्योंकि आज जो है वो न्यू मून है, चीज़ें नई नई स्टार्ट होगी, तो आप सब कुछ ज़रूर करें, ठीक है। और चलो देखते हैं कि आपके पर्सन की इस वक्त क्या फीलिंग्स है आपके लिए, ये पर्सन इस वक्त आपके लिए दिल दिमाग से क्या सोच रहे हैं, ठीक है। Let's see, angels please हमें गाइड करें कि ये पर्सन दिल दिमाग से आपके लिए इस वक्त जो है वो क्या सोच रहे हैं। आपके पर्सन कहीं ना कहीं फील करते हैं, आपके पर्सन कहीं ना कहीं उनको ऐसा लगता है कि अगर हमारी किस्मत में साथ होना लिखा है तो किसी भी तरीके से हम लोग साथ रहेंगे, ठीक है। हमें कोई भी अलग नहीं कर सकता है, हमें कोई भी इंसान जुदा नहीं कर सकता है। उनकी ये एक फ़िलॉसफी है, ये सोचते हैं, ठीक है, कि if we are meant to be then we will be. अगर uh, हमारी किस्मत में है, भगवान चाहते हैं तो हम ज़रूर मिलेंगे, ज़रूर हम एक दोनों साथ में आएंगे, ठीक है। अगर नहीं तो कम, हम दोनों के बीच में इश्यूज़ क्रिएट होगा और हम अलग हो जाएंगे। कहीं ना कहीं ये मुझे भगवान के ऊपर बहुत ज़्यादा बिलीव रखते हुए दिख रहे हैं। ये ऑल साइन वालों के लिए रीडिंग है, Capricorn, Taurus, Virgo, Aries, Sagittarius, Leo, Gemini, Aquarius, Libra and Cancer, Scorpio, Pisces, ठीक है। Uh, मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन दिन ब दिन ये चीज़ रियलाइज़ कर रहे हैं कि उन्होंने किस हीरे को नहीं अपनाया था या फिर उन्होंने किस हीरे को खोया था, ठीक है। कहीं ना कहीं उनको ऐसा लग रहा था कि आप उन्हीं की याद में रहोगे, उन्हीं की याद में परेशान रहोगे, आपको चीज़ें जो है बहुत प्रॉब्लम होगी, आप बहुत टेंशन में रहोगे, मतलब आपकी जो सिचुएशन है वो बद से बदतर हो जाएगी, ठीक है। उनको ये लगा था, लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरीके से आपने अपने आप को संभाला, जिस तरीके से आपने अपनी एनर्जी को जो है पटरी पे आप लाए, ठीक है। ओके, थोड़ी हवा चल रही है तो इसीलिए ऐसा हो रहा है। पटरी पे लाए, जिस तरीके से आपने चीज़ों को लाइक बहुत अच्छी तरीके से संभाला, तो कहीं इससे कहीं ना कहीं आपके पर्सन को ये चीज़ बिलीव होने लगा कि शायद आप जो है उनके बिना भी लाइफ काट सकते हो, वो शायद कुछ गलत कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा गलत कर रहे हैं, ठीक है, वो आपके साथ बहुत ज़्यादा गलत कर रहे हैं। तो अभी कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इस पर्सन को बहुत ज़्यादा आपकी ज़रूरत हो पड़ी है, इस पर्सन को बहुत ज़्यादा समझ आ रहा है कि आपकी इम्पोर्टेंस क्या है।
ठीक है। और यहाँ पे मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपके रिलेशनशिप बहुत स्लो ग्रोथ है, लेकिन होगा ज़रूर, इतना आप समझ लो। लाइक आप दोनों का जो रीयूनियन का चांसेस है वो बहुत अच्छा है। डेफिनेटली आप दोनों का रीयूनियन होगा, डेफिनेटली आप दोनों एक साथ इन फ्यूचर लाइफ में आओगे। ये मैं ये मैं लिख के दे दूँगी, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि भगवान ने जो है वो लिख के रखा है, ठीक है। अगर मैं फ्लेम को भी देखूँ तो यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों की एनर्जी ऐसी है, कभी कभी बहुत डाउन जाती होगी तो कभी कभी बहुत हाई जाती होगी, लेकिन मुझे ऐसा दिख रहा है कि ये रिश्ता ख़त्म होने वाला रिश्ता नहीं है। कहीं ना कहीं हर एक सिचुएशन को फेस करके, हर एक डिफ़िकल्टी को फेस करके आप दोनों डेफिनेटली साथ में आ सकते हो, ये उनका भी मानना है। ये पर्सन सीक्रेटली आपको चाहते हैं, ठीक है। अगर आपको वो खुल के भी नहीं बोल पा रहे हैं ना कि what this person really expecting, ये आपसे क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो मैं बता दूं यहाँ पे ऐसा लग रहा है जैसे कि सीक्रेटली भी ये कहीं ना कहीं जो है आपको क्रेव करते हैं, उनको आपकी ज़रूरत है, वो आपको छोड़ना नहीं चाहते हैं। उनको एक रिग्रेट तो है इस चीज़ का कि गलत हो गया, एंड uh, ये चाहते हैं कि आप उनके रिलेशनशिप में you know partner cum friends होके ज़्यादा रहो, ठीक है। जैसे एक, एक इंसान होता है ना कि बहुत एक अच्छा पार्टनर होता है और बहुत एक अच्छा फ्रेंड होता है, वो चाहते हैं कि आप उनके बहुत अच्छे फ्रेंड बन के रहो। और हो सकता है यहाँ पे कुछ लोगों का रिलेशनशिप जो है वो सिर्फ छः महीने पुराने हो और कुछ लोगों का रिलेशनशिप पाँच से दस महीना, तो मुझे यहाँ पे बोथ कैटेगरी के लोग जो है वो दिख रहे हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आ, ये पर्सन आपसे शायद शादी को लेके कुछ बहुत सीरियस है, शादी को लेके बात करना चाहते हैं, या फिर आप उन्हें हमेशा बोलते हो कि शादी कर लो मेरे से, ये शायद आपको कमिटमेंट नहीं देते होंगे, तो उस मामले में मुझे कुछ लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि वो बहुत ज़्यादा ड्रामे कर रहे हैं। आप उनको कितना भी समझाने की कोशिश करो, आप कितना भी कोशिश करो, ये पर्सन बहुत ज़्यादा ड्रामे करते हैं। आपको भी एक पॉइंट पे आके इरिटेट फील होता होगा कि ये इंसान तो कुछ समझ ही नहीं रहा है, ठीक है, तो मैं क्या करूँ, लाइक इससे बात करूँ ना करूँ, क्या करूँ। मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ, the beautiful thing. मैं जब ये कैंडल को पकड़ के रख रही थी आपको फील होता होगा कि मैं ऐसे पकड़ के रखी थी, बट एक्चुअली मैं ये एनर्जी चेक कर रही थी एंड you can see यहाँ पे एक ब्यूटीफुल एनर्जी निकल के आया है, ठीक है, ये देख सकते हो। So this is a sign कि यहाँ पे एक्चुअली में आप दोनों एक दूसरे के सपोर्टिव पार्टनर हो यहाँ पे, ठीक है। आप दोनों एक दूसरे को बहुत सपोर्ट करोगे रिलेशनशिप में, लाइफ में आप दोनों एक दूसरे को बहुत सपोर्ट करके चलोगे। ये आप लोग एक दूसरे के सपोर्टिंग कैरेक्टर यहाँ पे मुझे दिख रहे हो, और भगवान भी कहीं ना कहीं चाहते हैं कि ये रिलेशनशिप में आप दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करो।
ओके, तो ऐसा लग रहा है कि आप दोनों के बीच में ये पर्सन अभी एक इंटेंस जो है केमिस्ट्री फील कर रहे हैं। uh, पहले पहले आप दोनों का रिलेशनशिप थोड़ा सा ऑकवर्ड था, थोड़ा सा ऐसा ऑकवर्डनेस चला था, लेकिन अब ओके, मेरे हाथ से फिसल गया, वन सेकेंड मैं इसको अगेन लगा लेती हूँ। ओके हम्म तो पहले पहले चीज़ें आप दोनों के बीच में काफ़ी ऑकवर्ड होता होगा, लेकिन अब मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हो। एंड I think ये जो पर्सन है ना वो बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है आपके साथ। इनके मन में जो भी आता है ये बोल देते हैं। रीज़न ओनली ये है कि उनको फील होता है कि आप इनकी कोई भी बात को पकड़ के माइंड नहीं करोगे, ठीक है। देखो मुझे लगता है कि ये पर्सन आपको परमानेंटली आपके आ, उनके लाइफ में चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि इनको टेम्पररी फीलिंग्स नहीं पसंद है, इनको शोकेस नहीं पसंद है, तो ये पर्सन परमानेंटली चाहते हैं आपको उनकी लाइफ में। एंड धीरे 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 ऐसा लग रहा है, देखो मुझे यहाँ पे आपको शायद बुरा लगे, लेकिन मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि कुछ कुछ चीज़ें हैं जो वो बहुत ज़्यादा करते हैं। जैसे कि आप कोई डेट प्लान करो तो या फिर मिलने का प्लान करो तो वो उसको ज़्यादा सीरियसली नहीं लेते होंगे या फिर नहीं लेते हैं, और आप पूछो तो वो ऐसे ही चीज़ों को कैंसिल कर देते होंगे या फिर कुछ अपना ही बहाना दे देते होंगे। नेक्स्ट मुझे लगता है कि वो अपने बारे में बहुत ही जो इंटीमेट चीज़ है वो शेयर नहीं करते हैं, अपनी लाइफ के बारे में चीज़ें बहुत शेयर नहीं करते हैं, तो आपको उस चीज़ का भी बहुत ज़्यादा बुरा लगता होगा कि मेरा पार्टनर है ये नहीं कर रहा है। लेकिन इतना मैं ज़रूर बोलूँगी कि ये शेयर नहीं करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये हर एक बात आपसे शेयर करना चाहते हैं, आपको बोलना चाहते हैं। इनके दिल में जो है आपके प्रति रिस्पेक्ट मुझे बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है, ठीक है। आपके पर्सन एक्सक्यूज़ बहुत देते होंगे, झूठ बोलना या फिर ये क्यों नहीं किया उसका एक्सक्यूज़, वो क्यों नहीं किया उसका एक्सक्यूज़, ये वो बहुत ज़्यादा देते होंगे। तो मुझे बेसिकली यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि ये इंसान जो है वो देखो कभी कभी ये आपके साथ बहुत स्वीट होते होंगे, क्योंकि उनका उनको उनका गिल्ट उस वक्त बोलता है कि तुम तो बहुत बुरे हो रहे थे इस इंसान के साथ, तो देखो ये इंसान कितना अच्छा है या फिर कितनी अच्छी है, तो वो आपके साथ अच्छे होने लगते हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पे क्या चीज़ मुझे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे ऐसा लग रहा है जैसे कि ये जो है जब उनको बहुत रिग्रेट होता है तब वो आपके साथ बहुत अच्छे होते हैं, आपको कॉल करते हैं, मैसेज करते हैं, हर एक बात पूछते हैं, और आपको लगता होगा कि बहुत केयरिंग पर्सन है, बहुत लाइक केयर है इस इंसान के मेरे से। लेकिन ऑनेस्टली मैं बोलूँ केयर तो है, लेकिन शर्मिंदगी भी बहुत ज़्यादा महसूस होती है, इसीलिए भी वो अच्छा बिहेव करते हैं उनकी गलती की वजह से, ठीक है। एंड uh, मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये पर्सन अभी फ्यूचर को लेके ज़्यादा कुछ नहीं सोच रहे हैं, या फिर फ्यूचर को लेके इनका चीज़ों को लेके डर है आ, कि पता नहीं हम दोनों का कुछ साथ में फ्यूचर हो पाएगा या नहीं। This person is really serious about you. ये बहुत ज़्यादा जो है वो सीरियसनेस इनके अंदर है आपको लेके। वो किसी भी हालत में ना आपको छोड़ना चाहते हैं, ना किसी भी हालत में आपको लॉस करना चाहते हैं, ठीक है। चाहे आठ दिन लग जाए, दस दिन लग जाए, आठ साल लग जाए, कहीं ना कहीं ये पर्सन आपके लाइफ में लौट के आएंगे, इतना आप लिख के ले लो, ठीक है। क्योंकि सच्ची मोहब्बत जो है हज़म नहीं होती है जब कुछ लोगों को, तो वो चले तो जाते हैं, लेकिन बाद में जब दुनिया देख लेते हैं, रिश्ते देख लेते हैं, गलत इंसान देख लेते हैं, तो उनको बेशक जो है समझ आ जाता है कि what is wrong and what is right, और फिर वो चीज़ों को लेके जो है वो कंटिन्यू करते हैं। तो ये पर्सन तो लौट के आएंगे, लेकिन हो सकता है तब तक आपकी इंटरेस्ट ख़त्म हो चुकी होगी। न्यू मून के दिन मैं अगर स्ट्रॉन्ग एनर्जी देखूं तो मुझे लगता है कि बहुत आज काइंड बिहेव करेंगे आपके साथ, बहुत अच्छा बिहेव करेंगे एंड थोड़ा बहुत टाइम आपके लिए ज़रूर निकालेंगे, कॉल मैसेज करेंगे एटलीस्ट ये पूछने के लिए कि आप अपने लाइफ में कैसे हो, क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो, या फिर कोई इशू अगर आपने उनके साथ शेयर किया था तो क्या चीज़ें हैं क्या नहीं, ठीक है। इनिशिएशन ले सकते हैं, मतलब चीज़ों को स्टार्ट ये पर्सन जो है वो कर सकते हैं, जो ये नहीं करते थे। आपको ऐसा लगता होगा कि ये इंसान अपने साइड से कभी भी चीज़ें स्टार्ट नहीं करते हैं, हमेशा मैं ही मैसेज करती हूँ, कॉल करती हूँ और मैं ही हर एक चीज़ को वो करती हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं मैं यही बोलूँगी कि ये सफल हुआ आपका अपने साइड से कॉल मैसेज वगैरह करना, ये चीज़ें मुझे बिल्कुल सफल होता हुआ दिख रहा है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि वो इस सारी चीज़ को समझ रहे हैं, कहीं ना कहीं एक ऊपर वाला ऊपर बैठा हुआ है, वो भी इस चीज़ को समझ रहे हैं कि आप कितने एफर्ट कर रहे हो और ये उसी के हिसाब से आपको रिवॉर्ड देंगे, बहुत जल्दी देंगे। और कुछ लोगों को तो इस न्यू मून पे भी मिल जाएगा। डेफिनेटली न्यू मून पे विश मांगो, आपकी विश जो है वो पूरी होगी। जो भी आप स्टार्ट करना चाहते हो वो स्टार्ट करो। Within fifteen days full moon आते आते आपकी काफ़ी सारी विशेज़ जो है वो पूरी हो जाएगी। कंटिन्यूसली फिफ्टीन डेज आपको जो है वो प्रे करना है। देखो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आप अगर कुछ टाइम जो है खुद के साथ स्पेंड करोगे, आपको समझ आ जाएगा how precious you are, ठीक है। I think आप इनके प्यार को तरसते हो, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपके प्यार को तरसते हैं। आप इनके लिए सोचते हो, बहुत सारे लोग जो हैं वो आपके लिए सोचते हैं। तो डेफिनेटली मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आपको थोड़ा चीज़ों को समझने की ज़रूरत है कि क्या चीज़ें हैं, कैसी है, ठीक है। um, ऐसी लग रही है मुझे कि ये इंसान जो है आपको छोड़ के जितना जल्दी गए हैं उतना जल्दी वापस आएंगे, ठीक है। कुछ चीज़ें ये करेंगे, कुछ चीज़ें ये करेंगे जैसे कि आपको अवॉइड करने के लिए खुद को बिज़ी रखने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि आपके बारे में ज़्यादा ना सोचें, जल्दी सो जाएं रात को, खुश रहे, वो जो भी करना चाहते हैं करे, ये सब चीज़। लेकिन मुझे यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा। कहीं ना कहीं आप दोनों की किस्मत में साथ आना लिखा है, तो एक इंसान आपको जितना भी दूर करने की कोशिश करे, जब किस्मत में लिखा होता है ना तब लोग मिल ही जाते हैं। जो किस्मत में होता है उसके लिए ऑटोमेटिकली जो है वो रास्ता खुल ही जाता है। आप चाहे जितना रास्ता रोकने की कोशिश करो, जितना रास्ता बंद करने की कोशिश करो, ठीक है। इतना भरोसा आप मेरे बात के ऊपर रखिए, और जब भगवान आपको कुछ नहीं देते तो बाद में आप खुद ही thank you बोलोगे, thank you मुझे नहीं दिया। लेकिन खैर वो तो अलग बात है, लेकिन मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि अगर ये आपकी किस्मत में है तो ये आएंगे। और मैं आपको एक और चीज़ दिखाती हूँ। यहाँ पे इतना मैं रीडिंग करते करते मुझे दो यहाँ पे क्लियर साइन दिख रहे हैं। पहला तो मुझे एक हमारे एंजल जो है वो दिख रहे हैं, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे कुछ तो एक आकृति बनती हुई मुझे दिख रही है। मोस्टली ऐसा लग रहा है कि कुछ ऐसी एक ह्यूमन बीइंग जैसे कि तरीके से मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं। तो ऐसा लग रहा है जैसे कि शायद, और ये एक्शन का कार्ड दिख रहा है, नाइट ऑफ वॉन्ड एनर्जी जो है, नाइट ऑफ कप्स एनर्जी जो है, मतलब कोई इंसान जो है वो एक्शन ले रहा है और ये, ये इसके हाथ है, वो कुछ ऑफर कर रहा है, ठीक है। तो यही एनर्जी यहाँ पे ओवरऑल निकल के आई है कि इस न्यू मून के दिन जो है यहाँ पे बहुत सारे लोगों के पार्टनर एक्शन लेंगे, यहाँ पे बहुत सारे लोगों के पार्टनर जो हैं वो आपकी तरफ वापस आएंगे। मैं इसको यहाँ पे रखती हूँ, ठीक है। सो ये देख सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है, बिल्कुल ऐसा दिख रहा है और मुझे नाइट की एनर्जी फील हो गया। चलो अब मैं थोड़ी कार्ड निकाल के कार्ड रीडिंग करती हूँ। ओके let's see, और बहुत कुछ चीज़ें हैं, फीलिंग्स है, एक्शन है, बहुत सी चीज़ें हैं, तो देख लेते हैं जल्दी जल्दी इस रिश्ते की सच्चाई, इस रिश्ते की feelings. Beautiful, the love energy है, एस ऑफ वॉन्ड से नाइट ऑफ स्वॉर्ड है। जैसे मैंने बोला नाइट की एनर्जी, एक्शन का कार्ड मुझे ऑलरेडी कैंडल स्पेल में दिख रही थी। देखो यहाँ पे आ गया एस ऑफ वॉन्ड। तो जो लोगों की नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, ऑनेस्टली एक से दो दिन या फिर मैक्सिमम वन वीक के अंदर आपकी नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन जो है वो ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि मुझे आपके पर्सन की तरफ से बात करना या फिर कम्युनिकेशन करना ये चीज़ मुझे दिख रही है, ठीक है। ये एनर्जी मुझे दिख रही है कि बात होगी, कम्युनिकेशन होगी, ग्रोथ होगी, सेल्फ ग्रोथ होगी। रिलेशनशिप के साथ साथ यहाँ पे मुझे सेल्फ ग्रोथ होता हुआ भी दिख रहा है। आप दोनों साथ साथ आगे बढ़ोगे, कोई आगे कोई पीछे नहीं, साथ साथ आगे बढ़ोगे। And with the six of pentacles in the bottom, यहाँ पे इक्वल गिव एंड टेक का भी दिख रहा है कि हाँ, जितना आप दोगे उतना आपको मिलेगा, इक्वली गिव एंड टेक का मुझे यहाँ पे दिख रहा है। एंड विद this lover यहाँ पे लग रहा है जैसे कि आप दोनों जो इतने टाइम पहले बिछड़ गए थे तो वो जो प्यार है वो फिर से ज़िंदा हो जाएगा। जो भी पर्सन की तरफ से थोड़ा कम हो गया था वो प्यार फिर से ज़िंदा हो जाएगा, ठीक है। आप दोनों जो है एक दूसरे के साथ फिर से ज़िंदा हो जाओगे, फिर से बात करोगे, फिर से आपका रिलेशनशिप रीस्टार्ट हो जाएगा। और ख़ास करके अगर आप एक स्ट्रॉन्ग लेवल के सोलमेट कनेक्शन में हो तब तो कोई रोक ही नहीं सकता है आपके इस स्ट्रॉन्ग लेवल सोलमेट कनेक्शन को एक होने से, ठीक है। तो विद इन सिक्स आवर्स या फिर सिक्स डेज़ ये पॉसिबल है और बात बात तो हो जाएगी। मुझे रीयूनियन का भी बहुत अच्छा चांस यहाँ पे दिख रहा है। And with this knight of sword ऐसा लग रहा है जैसे कि ये पर्सन जो है बहुत जल्दबाजी इनके अंदर है आपकी लाइफ में वापस आने के लिए। इनको जल्दी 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 जो है वो लाइफ में वापस आनी है आपकी, क्योंकि उनको ऑलरेडी लगता है चीज़ें बहुत देर हो चुकी है, चीज़ें बहुत नेगेटिव हो चुकी है, ये वो। सो um, कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ये पर्सन जो है, कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ये पर्सन जो है वो कुछ डिसीजन नहीं लेना चाहते, वो बस आ ही जाना चाहते हैं वापस। उनका ये थॉट है कि एक बार चली जाऊं या फिर एक बार चला जाऊं, फिर जो होगा देखा जाएगा, ठीक है। और एक्शन, मैं नेक्स्ट एक्शन देखने की भी ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ पे बोल सकती हूँ कि वो बहुत जल्दी एक्शन लेंगे, ठीक है। बहुत जल्दी ही वो एक्शन लेंगे और आप अनएक्सपेक्टेड वे में उनके एक्शंस रहेंगे, आके कुछ भी बोल देंगे, बस उनको जो चाहिए वो बोल देंगे, मुझे ये चाहिए तुमसे, ठीक है, एंड that's it, ये हो जाएगी चीज़ें, ठीक है। हम्म चलिए मोनोलॉजी से देख लेते हैं, जो मैं हर न्यू मून फुल मून के दिन देखती हूँ और जो मेरा फेवरेट डेक है, जो भी फुल मून और न्यू मून एनर्जी आती है, ये डेक मेरी फेवरेट है। What is about your relationship आपकी पर्सन की तरफ से?
Meditate and contemplate, Pisces energy हो सकती है। तो मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन बहुत ओवर इमोशनल हो रहे हैं। uh, ये जो मून डेज होता है ये वैसे भी इंसान को बहुत इमोशनल करके ही जाता है। सो I think आपके पर्सन बहुत ओवर इमोशनल हो रहे हैं, वो अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, इमोशन को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, इसीलिए वो मेडिटेट कर रहे हैं, चीज़ों को लेके कंटेम्पलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये मुझे होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। और न्यू स्टार्ट, ये इनको भी समझ नहीं आएगा कि मैं सडन इतना इमोशनल क्यों हो रहा हूँ, तो न्यू स्टार्ट मुझे होता हुआ यहाँ पे आप दोनों के बीच में दिख रहा है। नेक्स्ट है nothing will come out of this situation. अभी जो भी सिचुएशन चल रहा है, आप दोनों अगर बहुत लड़ाई करते हो, झगड़ा करते हो, इस सिचुएशन से कुछ भी निकल के नहीं आएगा। आपके पर्सन को भी ये चीज़ कहीं ना कहीं पता लगने लगा है कि अभी हम दोनों जितना भी लड़ाई झगड़ा जो कुछ भी कर ले, डेफिनेटली यहाँ पे कुछ निकल के नहीं आने वाला है, ठीक है। तो हम लोग जो है इस रिश्ते को एक और चांस देंगे, नई सिरे से स्टार्ट करेंगे और नई तरीके से चांस देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे बेसिकली यही लग रहा है कि आपके पर्सन जो है वो नेगेटिव सिचुएशन को और बहुत दिन तक कंटिन्यू नहीं करना चाहते। गाइस प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है। और एक चीज़ मैं यहाँ पे बोलूँगी कि आप दोनों ही इस सिचुएशन में जितना भी कोशिश कर लो, कभी कभी कुछ वक्त बहुत इम्पोर्टेंट होता है, तो आप लोग इतना कोशिश मत करो, कभी कभी चीज़ों को वक्त के ऊपर छोड़ दो, वक्त सब कुछ सही कर देगा, आप दोनों को हाथ लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। थोड़ा टाइम दो, हर एक चीज़ को थोड़ा टाइम दो। नेक्स्ट हमारे पास है the end of a tough cycle approaches. बहुत जल्दी जो है आप इस टफ साइकिल से गुजर रहे हो, आप दोनों आप दोनों को ही समझ नहीं आ रहा है क्या करना सही होगा, क्या करना नहीं होगा। तो बहुत जल्दी ये जो साइकिल है वो एंड होगा और न्यू मून से लेके फुल मून तक काफ़ी सारी यहाँ पे चीज़ें पॉजिटिव होगी और अच्छी होगी। एंजल यहाँ पे आपकी क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं, तो आपके दिमाग में जो भी सवाल है आप पूछ लीजिए। Communicate clearly, ask help from others, choose a new direction. Angels बोल रहे हैं ये काम जो आप क्वेश्चन पूछ रहे हो होगा कि नहीं होगा या फिर कब तक होगा, ये डिपेंड करता है आपकी एफर्ट्स के ऊपर, आप कितना एफर्ट डालते हो। और अगर फिर भी काम नहीं हो रहा है तो कोई किसी से हेल्प लो जहाँ से काम हो सकता है, किसी से इस तरीके से हेल्प लो। अगर अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो कुछ टाइम के लिए इसको छोड़ दो, ठीक है। और बहुत अगर पार्टनर के लिए परेशान हो तो क्लियरली कम्युनिकेशन करो, समझने की कोशिश करो एक दूसरे को, ना समझ के रिश्ता कभी नहीं सुधरता है, ठीक है। सो that's it guys, ये थी आपकी रीडिंग। I hope आपको ये रीडिंग पसंद आई और मिलते हैं अगले रीडिंग पे। तब तक अपना ख्याल रखें। लव you so much, अपना ख्याल रखें। Bye guys.